नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Gyan-The Treasure पर स्वागत है। और हम आपको इस वीडियो में ये बताने जा रहे हैं कि भगवान श्री कृष्ण का चंद्रमा और मंगल से क्या संबंध है, क्योंकि कहा जाता है कि जितने भी ग्रह हैं उन सब का संबंध भगवान श्री कृष्ण है। जितने भी ग्रह नक्षत्र हैं भगवान श्री कृष्ण के अधीन है। मतलब भगवान श्री कृष्ण के जितने भी ग्रह हैं वो सगे संबंधी हैं और उन्हीं के अधीन है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि चंद्रमा और मंगल से उनका क्या संबंध है। तो पहले हम चंद्रमा की बात करते हैं। देखिए, विष्णु रूप में लक्ष्मी जी और कृष्ण रूप में लक्ष्मी जी का अंश रुक्मणी जी भगवान श्री कृष्ण की पत्नी है। शब्दों पे गौर कीजिएगा, विष्णु रूप में लक्ष्मी जी और कृष्ण रूप में लक्ष्मी जी की अंश रुक्मणी जी भगवान श्री कृष्ण की पत्नी है। चंद्रमा और लक्ष्मी जी समुद्र से प्रकट हुए हैं, तो इसलिए चंद्रमा लक्ष्मी जी के भाई हैं। तो इस कारण चंद्रमा भी भगवान के साले हुए, तो वे भी श्री कृष्ण के आश्रितों पर अपनी कृपा ही बरसाते हैं। तो कहने का तात्पर्य यह है कि जो भगवान श्री कृष्ण की पूजा करेगा उन्हें चंद्रमा भी राहत देते हैं, उन्हें परेशान नहीं करते। अब हम आते हैं मंगल पे। भगवान वाराह और पृथ्वी देवी का पुत्र मंगल, अर्थात ये तो भगवान के पुत्र हुए। भगवान वाराह और पृथ्वी देवी के पुत्र हैं मंगल, अर्थात भगवान के पुत्र हुए। अतः भगवान श्री कृष्ण की शरण लेने वालों को इनसे भी डरने की जरूरत नहीं है। मतलब मंगल भी आपको परेशान नहीं करेंगे। बाकी उनका जो कार्य है थोड़ा बहुत करना, तो मतलब ये हल्के से आप निपट जाया करोगे। अगर आप भगवान श्री कृष्ण की पूजा कर रहे हैं, उनकी आराधना कर रहे हैं, तो मंगल भी आपको ज़्यादा परेशान नहीं करेगा। तो कहने का तात्पर्य है कि सारे ग्रह नक्षत्र ही उनके रिश्तेदार हैं, तो फिर उन्हीं की पूजा क्यों नहीं करें, उन्हीं की आराधना क्यों नहीं करें? भगवान शिव भी हैं, तो भगवान शिव और भगवान विष्णु या भगवान श्री कृष्ण सब एक ही हैं। भगवान शिव विष्णु की पूजा करते हैं और भगवान विष्णु शिव की पूजा करते हैं। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।